सो हाय गाइस, अगर आप भी stock market से प्रॉफिट कमाना चाहते हो, अगर आप एज ए बिगिनर स्टार्ट करना चाहते हो ट्रेडिंग, तो आपको कितना कैपिटल चाहिए? क्या आपको दस हजार रुपये चाहिए? क्या आपको एक लाख रुपए चाहिए? क्या फिर आपको अगर आपने मोबाइल फोन से ट्रेड करना चाहते हो, अगर आप पचास हजार रुपीज अगर आपके पास है, क्या उससे काम चल जाएगा? तो चलिए आज की इस वीडियो में पूरा डिस्कस करते हैं। और दोस्तों अगर आप हजार रुपीज आपके पास हैं, हजार रुपीज से ट्रेड करना चाहते हो, वो भी आपको बताएंगे कि कैसे होता है और कैसे नहीं। तो चलिए दोस्तों आपको पूरा डिटेल में यहाँ पे समझाते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे बहुत मजेदार चीजें आपको मिलने वाली है। सो वेल, अगर बात करें कि ट्रेडिंग करने के लिए नॉर्मली अगर हम ऑल डेज की बात करें, हम एक्सपायरी स्पेशल डे की बात नहीं करने वाले हैं अभी, एक्सपायरी स्पेशल की एंड में बात करेंगे इस वीडियो के, तो वहां पे आपको बहुत सारा प्रॉफिट होने वाला है, तो वो चीज बहुत जरूरी है। तो यहाँ पे देखो, अगर नॉर्मली बात करें, अगर मार्केट के अंदर आपको ट्रेड करना है, अगर आप निफ्टी के अंदर अगर आपको ट्रेड करना है दोस्तों, निफ्टी की बात करेंगे पहले और फिर बात करेंगे बैंक निफ्टी की। सो अगर आपको निफ्टी के अंदर ट्रेड करना है तो आपको यहाँ पे थोड़ा कम कैपिटल चाहिए होता है। अगर बैंक निफ्टी को ट्रेड करने के बारे में सोच रहे हैं तो भैया थोड़ा कैपिटल ज्यादा चाहिए। बट उससे पहले मैं आपकी साइकोलॉजी के ऊपर थोड़ा सा काम करना चाहता हूं, क्योंकि निफ्टी और बैंक निफ्टी को ट्रेड तो आप तब करोगे जब आपकी साइकोलॉजी काफी बेटर होगी। क्योंकि अगर निफ्टी को नॉर्मल ट्रेड करने के लिए अगर दो सौ रुपीज प्रीमियम है, ऑलमोस्ट मोटा मोटा प्रीमियम लेते हैं, दो सौ रुपीज अगर प्रीमियम है, एक लोट ट्रेड करना चाहते हो तो यहाँ पे दस हजार रुपीज चाहिए, राइट। अगर इसी की बात करें तो यहाँ पे तीन सौ रुपीज अगर प्रीमियम है इन द मनी, अगर यहाँ पे आप एक लोट ट्रेड करना चाहते हो तो ऑलमोस्ट यहाँ पे आपको सेवेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज चाहिए, या फिर अगर इसमें दो लोट ट्रेड करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे फोर्टीन थाउजेंड रुपीज यहाँ पे चाहिएंगे। सो, वो चीज हम डिस्कस करेंगे कि यार कैसे ये सब चीजें काम करती है। और आप एक ओटीएम ऑप्शन ट्रेड करना चाहते हो, ओटीएम ऑप्शन को ट्रेड करने के लिए आप हजार रुपए में भी आपका काम चल जाएगा। सो, ये ट्रेड कब करना है ओटीएम वाला, ये चीजें मैं आपको बताऊंगा, बट ये थोड़ा रिस्की रहेगा, वो चीज आपको बताते हैं। बट दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपकी साइकोलॉजी के ऊपर काम करना चाहता हूं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे बहुत से लोग जब trading as a trading start करना चाहते हो, जब आप ट्रेडिंग स्टार्ट करना चाहते हो तो आपका गोल क्या है यार? सबसे पहले आपको गोल पता होना चाहिए अपना कि गोल क्या, कैपिटल की बात तो बाद में आएगी, आपको अपना गोल पता होना चाहिए। आप ट्रेडिंग करने क्यों आए हो, सबसे पहले इस क्यों का आंसर आपके पास होना चाहिए, राइट। अगर आप ट्रेडिंग प्रॉफिट कमाने आए हो तो भैया आप सस्टेन नहीं करोगे इधर। पहले ही बता दूं, अगर आप एज ए ट्रेडिंग आप इसलिए आए हो कि यार ट्रेडिंग से मुझे डेली का पांच हजार रुपीज कमाना है, तो आप नहीं यहां पे सस्टेन करोगे दोस्तों। बिकॉज यहां पे होता क्या है, अगर आप ये चीज सोच के आओगे कि यार मुझे ट्रेडिंग से पांच हजार रुपीज या फिर पांच सौ रुपीज कमाने हैं या फिर हजार रुपीज कमाने हैं दोस्तों, तो ये चीज थोड़ी सी यहाँ पे गड़बड़ हो जाती है। क्योंकि यहाँ पे जब आप बात करते हैं ट्रेडिंग की, तो यहाँ पे आपकी साइकोलॉजी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहती है। मेन चीज आती है आपका माइंडसेट, आप किस तरीके से सोचते हो, किस तरीके से ट्रेडिंग को लेके चलते हो। तो यहाँ पे वही चीज मैं क्लियर करना चाहता हूं दोस्तों। तो यहाँ पे कुछ चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होगी, कोई नहीं बताने वाला आपको। तो नंबर वन चीज, आपको अपनी सबसे पहले आपको अपना एक प्लान बनाना होता है दोस्तों। प्लान में क्या चीज आती है, मैं कैपिटल से ही लिंक करने वाला हूं सारी चीजें, आपकी कैपिटल, राइट। अगर दोस्तों अगर आपका ये, ये माइंडसेट है कि यार मुझे ट्रेडिंग में आना है और मुझे डेली ट्रेडिंग में से 20 पॉइंट, मतलब जितना मार्केट देगा उतना पॉइंट लेना है, तो ऑलमोस्ट मैं 20 पॉइंट का एक एग्जांपल लेके चलता हूं कि यार मुझे डेली 20 पॉइंट का प्रॉफिट ऑलमोस्ट लेके चलना है। अगर मार्केट ने 20 पॉइंट दे दिया तो well and good, but same scenario में हम यहां पे लेके चलेंगे दोस्तों स्टॉप लॉस। बहुत मजेदार चीज है, आपको खुद पता चल जाएगा कि यार मुझे कितने कैपिटल से मार्केट के अंदर आना है। तो स्टॉप लॉस लेके चलेंगे हम 10 पॉइंट का। एज ए बिगिनर हम वन रेशियो टू, यानी अगर हम वन रेशियो यानी अगर हम टेन रुपीज का लॉस कर रहे हैं तो हम बीस रुपीज प्रॉफिट भी कमाना चाहते हैं। तो एक ट्रेड हम दिन का लेंगे, only one trade in a day. इससे ज्यादा ट्रेड करोगे तो भाई आपका रिस्क होगा। बट अगर ये चीज आपने सोच ली, अगर जो चीज मैं आपको बताने वाला हूं, तो आप डेफिनेटली यहां पे सस्टेन करोगे और लॉन्ग टाइम में बहुत प्रॉफिट कमाने वाले हो। तो वो चीज कैसे, अब ये देखो यहाँ पे मैंने आपको बताया डेली आपको बीस रुपीस का प्रॉफिट कमाना है और डेली आपको स्टॉप लॉस देना है। अगर स्टॉप लॉस आपको लगता है तो दस पॉइंट का। सो आपने प्रॉपर प्लान बना लिया, आपका एक ट्रेड आपने एग्जीक्यूट कर लिया। मान लीजिए आपने एक कोई कॉल ऑप्शन बाय कर लिया, तो यहां पे आपका प्रॉफिट हो गया फर्स्ट डे, नेक्स्ट डे भी आपका प्रॉफिट हो गया, गौर से समझिएगा, बट लास्ट डे आपका, उससे अगले दिन आपका लॉस हो गया। तो यहां पे आपका मान लीजिए 20 पॉइंट का प्रॉफिट, यहां पे भी 20 पॉइंट का प्रॉफिट, बट क्या हुआ दोस्तों, यहां पे जाते जाते आपका दस रुपए का लॉस हो गया। रिमेंबर यहां पे 10 का लॉस हो गया। अब क्या होता है दोस्तों, यहां पे साइकोलॉजी बंदों की काम में आ जाती है। जितने भी ट्रेडर्स होते हैं, इवन हमारे साथ भी ये सब चीजें हुई है। तो यहां पे साइकोलॉजी काम करेगी, यार दस रुपीज का लॉस हो गया और भैया इसको कवर करने के लिए दस रुपीज का मतलब है दस पॉइंट का, यानी आपको अगर एक लोट पे ट्रेड कर लो तो पांच सौ रुपीज का लॉस हुआ दोस्तों यहाँ पे। तो अगर पांच सौ रुपये का लॉस हो गया तो आप इसको लॉस कवर करने के चक्कर में और ट्रेड लगाओगे और यहाँ पे लॉस करोगे। बट आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे लॉस हो गया, ओके, यहाँ पे मार्केट को रिस्पेक्ट करना है, रिस्पेक्ट मार्केट देन एग्जिट, यहां से एग्जिट कर जाना है। यहां दस का यानी आपका पांच सौ का, यहां पे हजार कमाए, ठीक है, यहां भी तो हजार कमाए, बट यहां पांच सौ कमा दी, क्या चक्कर हुआ। बट नेक्स्ट डे अगेन आपको बीस रुपीज का प्रॉफिट हो गया, यानी नेक्स्ट डे आपको थाउजेंड रुपीज और प्रॉफिट हो गया एक लोट के अंदर। बट नेक्स्ट डे क्या हुआ, again loss, stop loss hit हो गया, नेक्स्ट डे प्रॉफिट हो गया। सो ओवरऑल अगर आप लेकर के चलोगे, अगर आप सस्टेन करना चाहते हो ना मार्केट के अंदर, तो मैं आपको एक चीज अब यहाँ पे बहुत क्लियर बताना चाहता हूं। ये मैंने इतनी राम कहानी सुनाने का मतलब यही है कि आपको सस्टेन कैसे करना है मार्केट के अंदर। सो वेल आपको लेके चलना है कि अगर आपको बीस रुपीज यानी अगर आपको एक लोट के अंदर हजार रुपीज प्रॉफिट डेली का आप कमाना चाहते हो तो एक लोट के अंदर अगर आप 10 पॉइंट का रिस्क ले सकते हो तो आपका 500 रुपीज का स्टॉप लॉस डेली का बना, राइट। डेली का आपका स्टॉप लॉस दोस्तों कितने का बना, 500 रुपीज। अगर आपका 500 रुपीज डेली आप रिस्क ले सकते हो इस सिनेरियो के अंदर, तो आप ये वाला रिवॉर्ड लेने के लिए कैपेबल हो। तो यहां से आपको ज्यादा भी मिल सकता है रिवॉर्ड, 2000, 5000, 10,000 भी मिल सकता है। ऐसा नहीं है दोस्तों, वो हम ट्रेडिंग के ऊपर बात करेंगे, बट आज हम एज ए सेफ ट्रेडर बात करने वाले हैं कि अगर आप ट्रेडर बनना चाहते हो, ट्रेडिंग से प्रॉफिट कमाना चाहते हो, तो आपको ये सब चीजें बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी। आपको डेफिनेटली आपको एक अपना प्लान प्लस आपको एक प्रॉपर प्लान प्लस आपको डिसिप्लिन, जैसा मैंने आपको बताया डिसिप्लिन आपको चाहिएगा, विदाउट डिसिप्लिन आप ट्रेड नहीं कर पाओगे, आप सस्टेन नहीं कर पाओगे। सो अब तो यहां पे आपकी कैपिटल की बात आती है कि भाई आपको कितना कैपिटल चाहिए, तो आपको अभी क्लियर होने वाला है। मैं आपको बोलता हूं आप 30 दिन, 30 डेज मार्केट के अंदर सस्टेन करो। 30 दिन अगर आपने यहां पे मार्केट को सस्टेन कर लिया, बट डिसिप्लिन के साथ एक ट्रेड लेना है, एक ट्रेड ही लेना है, चाहे प्रॉफिट हो चाहे लॉस हो। अगर आप एक ट्रेड के बाद दूसरा ट्रेड करने जाओगे ना तो आपकी साइकोलॉजी काम में नहीं करने वाली, क्योंकि जो ह्यूमन साइकोलॉजी होती है ना वो दो डिसीजन प्रॉपर ले पाती है दिन के अंदर। मतलब हमारी जो मनी से रिलेटेड होती है सिर्फ दो ही डिसीजन हमारा माइंड ले सकता है, उसके बाद हमारा माइंड प्रॉपर काम नहीं करता है। हर बड़े ट्रेडर के साथ भी ये गलती होती है, इवन हम तो कुछ भी नहीं है, जो हजारों करोड़ में ट्रेड करते हैं ना उसकी, उसका प्रॉपर ये डिसिप्लिन होता है तो वो बहुत प्रॉफिट कमाते हैं। बट अगर आप 30 दिन मार्केट के अंदर सस्टेन कर पाए तो आप डेफिनेटली बहुत प्रॉफिट कमाओगे। तो आप 30 डेज सस्टेन करने का क्या मतलब है दोस्तों, वो चीज मैं आपको क्लियर करना चाहता हूं। सो, यहां पे देखो मैं कह रहा हूं कि भाई 30 दिन आपको 30 डेज, 30 डेज में मतलब हुआ जो 30 दिन मार्केट हमारा ओपन रहेगा, है ना, तो ऑलमोस्ट हो गया डेढ़ महीना। सो 30 डेज का मेरा मतलब है अगर आप डेली 30 के 30 दिन लॉस कर रहे हो, मान लीजिए मैं मानता, मान के चलता हूं कि 30 के 30 दिन आप लॉस कर रहे हो, बट आपका डिसिप्लिन इतना बेस्ट है कि आपने जब लॉस किया एक ट्रेड से ज्यादा ट्रेड आपने नहीं किया, डेफिनेटली मैं दोस्तों 100% बोल सकता हूं कि आप प्रॉफिटेबल बनोगे। बट यहां पे आपकी कैपिटल एटलीस्ट आपके पास इतनी होनी चाहिए। मान लीजिए आप 500 रुपीज डेली लॉस कर रहे थे, आपने, मैंने बोला आपको 30 दिन आपने लॉस कर लिया, तो आपने 15,000 रुपीज का लॉस कर लिया दोस्तों। अगर आपने इतना लॉस कर लिया दोस्तों, मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि आप 500 रुपीज का, आप 100 रुपीज भी हो सकता है इसमें, आपका 200 रुपीज भी हो सकता है। तो अगर, अगर आपने एक ट्रेड के अंदर डेली लॉस किया 30 दिन तक, तो आपका लॉस कितना हो गया दोस्तों, 15,000 रुपीज। अगर आप 500 रुपए का लॉस के हिसाब से करें, या फिर अगर 100 रुपए के अगर हम मोटा मोटा लेके चलें तो आपका 3,000 रुपीज।
बट आपके पास एटलीस्ट इतना कैपिटल होना चाहिए अगर आप ऑप्शन ट्रेड को ट्रेड करना चाहते हो सेम डे थर्टी फर्स्ट, यानी जो नेक्स्ट डे होगा दोस्तों, नेक्स्ट डे आपको सेम सेटअप से सेम कैपिटल से आपके पास इतना अमाउंट होना चाहिए। मान लीजिए आप डेली दस हजार रुपये से ट्रेड करते थे, तो इस दिन भी आप दस हजार रुपये से ट्रेड कर रहे होगे, तो इतना कैपिटल आपके पास होना चाहिए। आप ऑल ओवर सर्कुलेट करके आप देख लीजिए कि कैलकुलेट पूरा कर लो आप कि आपके पास इतना कैपिटल होगा तो आप ट्रेड करोगे, राइट। अगर मान लीजिए मैं नॉर्मली कहता हूं, अगर आपके पास बीस हजार है या फिर तीस हजार है या फिर आपके पास दस हजार है, राइट, तो अपने पैसे को अपने लिए काम पे लगाना है तो कैसे अपने पैसे को इस तरीके से आपको डिवाइड कर देना है। अगर मैं बीस हजार रुपीस की बात करूं, अगर मैं यहाँ पे डेली दो सौ रुपए का लॉस खाऊंगा तो यानी तीस दिन अगर मैं लॉस कर रहा हूं तो तीन दूनी छह, यानी छह हजार रुपए का लॉस मैं करूंगा। अगर इस सिनेरियो में आप तीन सौ रुपीज का रिस्क ले लो, इस सिनेरियो में आप सौ रुपए का रिस्क ले लो। डेली अगर दोस्तों आप इस डिसिप्लिन से ट्रेडिंग करोगे ना, इस डिसिप्लिन से आप रियली मार्केट से प्रॉफिट कमाओगे, क्योंकि यहां पे आपको सबसे पहले अपना लोट साइज फिक्स कर लेना है कि यानी अगर मैं एक लोट के अंदर ट्रेड कर रहा हूं तो एक लोट के अंदर ही ट्रेड करूंगा। ये नहीं है दोस्तों कि आज मुझे यहां पे प्रॉफिट मिल गया तो मैं रिस्क लूंगा, ये नहीं आपको करना है। और अब यहां पे एक और मजेदार चीज मैं आपको बताना क्लियर कर देता हूं। यहाँ पे अगर फॉर एग्जांपल दोस्तों आप मान लो आप एक ट्रेड लेते हो, आपने कैपिटल की बात मैंने आपको बताई यहाँ पे कि आपने एक लोट में ट्रेड लिया, यानी फिफ्टी परसेंट आपने ट्रेड करी, आपको पचास पॉइंट दोस्तों यहाँ पे मिल गए, तो आपको ढाई हजार रुपए का प्रॉफिट इजिली हो गया एक ट्रेड के अंदर। सो अब क्या करना है, अगर आप एज ए ट्रेडर आप अपनी साइकोलॉजी आपकी इतनी हो गई कि आपने ढाई हजार रुपए का प्रॉफिट कर लिया, आप एक अच्छा ट्रेड आपने पिकअप किया, अगर आपको पचास पॉइंट मिले तो वेल एंड गुड, आपने बहुत अच्छा ट्रेड पिक किया, तो आप एक रिस्क ले सकते हो यहाँ पे। तो ढाई हजार में से आपने पांच सौ रुपए का रिस्क लेना है, बचे आपके रिमेनिंग दो हजार रुपीज। दो हजार रुपीज आपने क्या करना है कि ये मेरे हैं, ये मैं घर लेके जाऊंगा, ये अपने हो गए, और ये पांच सौ रुपए के ऊपर आप एक नेक्स्ट ट्रेड का रिस्क ले सकते हो। ये चीज मैं आपको एक एक्स्ट्रा बता रहा हूं, आपको एक नेक्स्ट ट्रेड का रिस्क ले लेना, बट उसमें मैक्सिमम रिस्क कितना होगा आपका पांच सौ रुपए का, क्योंकि आपके दो हजार तो आपने बुक कर लिए ना, दो हजार तो आपके हो गए, पांच सौ रुपए के ऊपर आप एक नेक्स्ट ट्रेड के लिए रिस्क ले सकते हो। तो वो आपको अपने कैपिटल से नहीं देना, वो आपको मार्केट के प्रॉफिट से जाएगा, क्योंकि पैसा बनता ही मार्केट के प्रॉफिट से, अपने कैपिटल से पैसा नहीं बनेगा। अपने कैपिटल से आप सीखोगे क्या, आप जो पैसा आप बनाओगे ना, जो रिस्क लोगे वो मार्केट के पैसे भी आप रिस्क ले सकते हो, क्योंकि मार्केट के पैसे से ही पैसा बनता है ना यार। आपने एक डायलॉग भी सुना होगा यार, पैसा ही पैसे को खींचता है। सो वेल सही बात है। तो अगर मान लो कोई बंदा है वो पचास क्वांटिटी ट्रेड करता है, तो सेम सिनेरियो में कोई बंदा है पांच सौ क्वांटिटी ट्रेड करता है, तो उसी सिनेरियो में एक बंदा पांच हजार क्वांटिटी ट्रेड करता है, तो यार उसका रिस्क मैनेजमेंट भी उतना है। एंड उसका यहाँ पे अगर नॉर्मल देखें इसका रिस्क उतना है, इसका रिस्क उतना है, इसका रिस्क उतना है, अपने हिसाब से। अब मान लीजिए हम यहाँ पे सस्टेन करते हैं यार, हम सिर्फ एक ही लोट ले पाते हैं, तो एक लोट के हिसाब से अगर हमें 20 पॉइंट मिल रहे हैं तो ठीक है, हमें हजार रुपीज मिल रहे हैं, हम खुश होंगे। तो अगर इसको 20 पॉइंट मिल रहे हैं तो भाई ये दस हजार रुपीज कमाएगा, राइट। अगर इसको 20 पॉइंट मिल रहे हैं तो ऑल ये 1 लाख कमाएगा, राइट, ये 1 लाख कमाएगा। बट यहां पे देखो अगर इसका लॉस हो गया, फॉर एग्जांपल इसका 10 पॉइंट का लॉस हो गया तो 50,000 तो उसका सीधा सीधा चला गया ना, वो लॉस में चला गया। बट अगर अपना यहां लॉस हुआ, अगर मान लीजिए 10 का लॉस हो तो हम 500 का लॉस करेंगे, but risk to reward ratio हमारी सही होनी चाहिए, क्योंकि चार्ट तो यार इसके लिए भी सेम काम करेगा, चार्ट इसके लिए भी काम करेगा, चार्ट इसको भी सेम चीज दिखाएगा। अब मान लीजिए मैं चार्ट देख रहा हूं, मुझे भी चार्ट में मान लो यहाँ पे एक चार्ट मुझे कैंडल दिखती है कि चार्ट के अंदर ये कैंडल बनी, तो सामने वाले को भी तो वही कैंडल दिखेगी ना, किसी और को भी वही कैंडल दिखेगी। तो आपको अपनी साइकोलॉजी पे काम करना है। अब मान लो मुझे हैमर दिखा, फॉर एग्जाम्पल मुझे हैमर दिखा, अब मैं बोल रहा हूं कि यार यहां से डाउन आया मार्केट और हैमर बना, मार्केट ऊपर जाएगा। हजारों लोगों को ये चीज दिख रही है, एक मुझे नहीं दिख रही है, हजारों लोगों को ये चीज दिख रही है। तो आपको अपनी कैपिटल को इस हिसाब से मैनेज करना है कि आप 30 डे मार्केट के अंदर सस्टेन कर पाओ। आप 30 डे मार्केट के अंदर सस्टेन कर पाए तो आप definitely as a long time trader आप प्रॉफिट कमाओगे मार्केट से, डेली प्रॉफिट कमाओगे दोस्तों। क्योंकि अगर महीने में आप 20 दिन मार्केट ओपन होता है, मैं मान लेता हूं आप 15 दिन ट्रेड करते हो, ठीक है, अगर 15 दिन आप ट्रेड करते हो तो 15 दिन ट्रेड करने का मतलब अगर मान लीजिए 15 में से 10 दिन प्रॉफिट कमाते हो, ठीक है, 10 दिन अगर आप प्रॉफिट कमाते हो और 10 दिन प्रॉफिट कमाने के बाद अगर मान लीजिए आप 5 दिन यहां पे लॉस करते हो, 5 दिन हम लेके चलते हैं लॉस करते हो, 5 दिन लॉस करने का मतलब हुआ 10 दिन आपने प्रॉफिट कमाया। अगर डेली आप 1000 रुपीस कमा रहे हैं तो आप 10,000 रुपीस कमाए, मतलब इसके हिसाब से आपने 10,000 कमाए। अगर मैंने आपको बोला था कि अगर आप 500 रुपए का रिस्क कर रहे हो या फिर 100 रुपए का रिस्क कर रहे हो, जो भी है, अगर आपने मान लीजिए यहाँ पे 2000 रुपए का आपने लॉस कर दिया अपना, तो भी ओवरऑल देखो आप प्रॉफिट में निकलोगे। बट ओवरऑल प्रॉफिट में कब निकलोगे? जब आप प्रॉपर डिसिप्लिन फॉलो अप करोगे, प्रॉपर प्लान फॉलो अप करोगे। विदाउट प्लान, विदाउट डिसिप्लिन यहां कोई भी सस्टेन नहीं करने वाला है। जितने भी लोग बोलते हैं कि मैंने आज इतना कमाया, तो उनसे कल पूछ के देखना कल कितना कमाया। तो वही चीज है, अगर आप रेगुलरली डिसिप्लिन, यानी अगर हम बोलते हैं कि यार मैं 9000 क्वांटिटी से ट्रेड करता हूं तो यार मेरा रिस्क भी तो उतना है, अगर मैं 900 क्वांटिटी से ट्रेड कर रहा हूं तो मैं रिस्क भी तो उतना लेता हूं वहां पे। तो वही चीज है दोस्तों, जितना ज्यादा रिस्क उतना ज्यादा रिवॉर्ड। बट आपको स्टार्टिंग में रिस्क नहीं लेना है, आपको मिनिमम से मिनिमम रिस्क लेना है जो आपके कैपिटल के ऊपर इंपैक्ट ना करे। और 30 डे मार्केट के अंदर सस्टेन कर जाओ, 30 डेज के अंदर इतनी सारी चीजें सीखोगे मार्केट से कि बहुत ज्यादा। तो मैं नॉर्मली अगर मैं कंक्लूजन में निकालूं तो कम से कम 30,000 रुपए लेके आपको एटलीस्ट मार्केट के अंदर आना है। अगर आपके पास नहीं है तो आप 1000 रुपए से कैसे स्टार्ट कर सकते हो, बहुत से लोग बोलते हैं हजार रुपये से स्टार्ट कैसे करें, राइट। मैं इसको भी क्लियर करना चाहता हूं, वीडियो बहुत लंबी हो चुकी है वैसे। हजार रुपये से कैसे स्टार्टअप करें दोस्तों, इसमें रिस्क रहता है, बट लेकिन आप क्या कर सकते हो, अगर आपके हजार रुपए हैं, हजार रुपए चले जाएं कोई गम ना हो, तो आप रिस्क ले सकते हो। तो आप एक ओटीएम में रिस्क ले सकते हो। अगर आपको दिखता है कि मार्केट के अंदर मूवमेंट आ रही है, बहुत अच्छी अच्छी मूवमेंट आ रही है और एक्सपायरी पे मूवमेंट हो सकती है, तो आप स्लाइटली ओटीएम ले सकते हो, क्योंकि ओटीएम एक्सपायरी वाले दिन आपको ऑप्शन दस रुपए का मिल जाएगा, राइट, और पाँच सौ रुपये में आपका काम चल जाएगा, पाँच सौ हजार रुपये में। तो वो रिस्क आप वहां पे ले सकते हो, बट ये रिस्की रहता है। मैं ये चीज़ आपको बिल्कुल रिकमेंड नहीं करता। ये जस्ट बहुत से लोग बोलते हैं कि हजार रुपये में आप पैसा यार राइट कमा सकते हैं, ऐसा नहीं है। मैं आपको एक वीडियो बना के तो भेजूंगा, एक शॉर्ट वीडियो दिखाऊंगा मैं, उसमें आप, आपको पावर ऑफ ओटीएम दिखाऊंगा। तेरह रुपए की वैल्यू 130 पहुंच गई थी दोस्तों आंखों के सामने सामने, और दो रुपए का प्रीमियम निफ्टी के अंदर, दो रुपए का प्रीमियम तीस रुपये हो चुका था। अभी की बात है रिसेंटली दो डेढ़ महीने पहले की। और तेरह रुपए का प्रीमियम, अगर तेरह रुपए की प्रीमियम की बात करें, एक सौ तैंतीस रुपये पहुंच गया दोस्तों। यहां पे तो हम भी बहुत ज्यादा यहां पे कैप्चर नहीं कर पाए थे इसको, बट मैंने 45 पे एग्जिट किया था, 45 पे एग्जिट किया था और 133 तक गया था। वो चीज मैं आपको दिखाऊंगा आगे कि कैसे हुआ था। तो यार उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो पसंद आई। अगर वीडियो पसंद आई हो दोस्तों वीडियो को लाइक करना। वीडियो थोड़ी लंबी बन गई लेकिन काफी इन्फॉर्मेटिव चीजें मैंने आपको बताई, तो उम्मीद करता हूं आपको पसंद आया हो तो, तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Bye bye, take care.